चलिए शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट 4। प्रैक्टिस सेट जो 4 कर रहे हैं हिस्ट्री का, प्रैक्टिस सेट 4 3 हो चुका है, 4 है। जल्दी जल्दी मैं चाहता हूँ कि ख़त्म हो जाए क्योंकि एनटीपीसी आपके सामने है, BPSC एग्ज़ाम सामने है और हमको और भी एनसीईआरटी जो है करवाना है क्योंकि बहुत लोग वेट कर रहे हैं मेरे एनसीईआरटी का जो महेश वर्मन का है और मॉक टेस्ट जो 5 ऑप्शन का आता है बीपीएससी वालों के लिए, उन लोग के लिए। एनटीपीसी का भी हमको करवाना है, एनसीईआरटी का भी करवाना है, तो बहुत टाइम नहीं है मेरे पास, लेकिन मुझे सब करवाना है, इसलिए जल्दी जल्दी मैं कर रहा हूँ। तो प्लीज़ सपोर्ट और सब्सक्राइब करते रहें। और चलिए पहला मॉक टेस्ट फोर्थ का क्वेश्चन नंबर पहला देखिए। तो पहला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? आप आराम से जवाब देंगे, मॉक टेस्ट दे रहे हैं, बताइएगा, ठीक है। तो महात्मा गांधी को जो राष्ट्रपिता कहे थे सर्वप्रथम कौन थे बताइएगा। तो आप पढ़े होंगे option number D, Subhash Chandra Bose कहे थे, ठीक है। एकदम मॉक टेस्ट दे रहे हैं वैसे फील करवाऊंगा मैं, सिर्फ आप मॉक टेस्ट दीजिए, बहुत हो गया। 1 से 3 तक तो आप मॉक टेस्ट नहीं दिए एक तरह से, आप 4 दे रहे हैं समझिए। दूसरा प्रश्न है, भारत के राज्य चिन्ह के फलक के नीचे देवनागरी लिपि में अंकित सत्यमेव जयते किस ग्रंथ से लिया गया है? आप बताइए, सत्यमेव जयते किस ग्रंथ से लिया गया है? सवाल इतना ही है, आप घुमा दिया है इतना। तो जैसे ही सत्यमेव जयते की बात करेंगे तो आप बताइए क्या होगा, जवाब देंगे। तो ऑप्शन नंबर 1 जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, मुंडको उपनिषद। जैसे ही वीडियो अपलोड होगा वैसे ही पीडीएफ दे दिया जाएगा इसका, क्योंकि इसलिए क्योंकि पीडीएफ ऑन कीजिए और वीडियो को सामने खोलकर क्वेश्चन मिलाइए, ठीक है। चलिए तीसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न है कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी? बताइएगा, भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी? बताइएगा, इस ऑप्शन के हिसाब से बताइए। तीसरा प्रश्न का जवाब तो ऑप्शन नंबर डी का नाम आता है, क्योंकि मैं कॉले का नाम आता है, मैं काले बोला जाता है ऐसे इससे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। चलिएगा फोर्थ नंबर क्वेश्चन नंबर है कि भारत में थियोसोफिक जो थियोसोफिकल जो सोसाइटी है की स्थापना कहाँ हुई थी? बताइएगा कहाँ हुआ था, इस चार ऑप्शन के हिसाब से बताइए। तो चौथे प्रश्न का आंसर का जवाब जो देंगे मद्रास, वो देंगे सही, अडियार में हुआ था। मद्रास के अडियार में जो है सोसाइटी की स्थापना हुई थी। कौन सी सोसाइटी? थियोसोफिक सोसाइटी का। चलिए पांचवा प्रश्न, अगर संगम युग पढ़े होंगे मेरा तो पक्का बनाइएगा। संगम युग में अरंगु कहते थे, तो संगम युग में अरंगु जो कहा जाता था किसे कहा जाता था? इस चार ऑप्शन के हिसाब से बताएंगे। तो पांचवें प्रश्न का रंगमंच को कहा जाता था अरंगु। देखिए अरंगु बोलते हैं, अरंगु भी बोलते हैं, बिंदु हट जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, तो याद रखिएगा रंगमंच को।
रंगमंच मतलब स्टेज, जो कि जिस पे प्रोग्राम करते थे, डांस, नृत्य, गाना जो भी है उस समय के हिसाब से। चलिए छठे क्वेश्चन नंबर, एलोरा में निर्मित प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण जो है किस वंश के शासकों ने करवाया था? तो कौन सा ऐसा शासक थे जो भाई कैलाश मंदिर का निर्माण करवाए हैं? कहाँ? एलोरा में, बताइएगा। तो छठे प्रश्न का जवाब आप दे रहे होंगे, बहुत अच्छे से देंगे। तो क्या दीजिएगा? ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रकूट वंश करवाए थे कैलाश मंदिर का निर्माण। बस याद रखिएगा कहाँ करवाए थे? एलोरा में। चलिएगा सातवां प्रश्न, आराम आराम से देंगे, आप स्पीड करके वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, अशोक के कलिंग युद्ध के विषय में किस अभिलेख से जानकारी मिलती है? बताइएगा। अशोक के कलिंग युद्ध के विषय में अगर पूछे कि किस अभिलेख से जानकारी मिलेगी, बताएंगे। ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। सातवां प्रश्न का जवाब दीजिए। तो ऑप्शन नंबर डी, तेरह शिलालेख में। जैसे ही कलिंग युद्ध की बात होगा तेरह शिलालेख लगा दीजिएगा। बहुत बार आप पढ़े होंगे इसलिए आपको ये आसान लगेगा, नहीं तो ऑनलाइन में पढ़िए और आसान हो जाएगा। देखिए, अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के निर्माण के लिए भूमि प्रदान करने वाला मुगल सम्राट कौन था? तो देखिए, भूमि प्रदान करने वाला एक ही हमको दिखता है, वो आप भी जानते हैं। कौन बता सकते हैं? तो हम जानते हैं अकबर। इसमें तो टाइम आपको नहीं लगना चाहिए, है ना। अकबर जो है भूमि प्रदान करने में आगे रहता था, जिसमें से अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के निर्माण के लिए भूमि प्रदान किया था। वही मुगल कौन था? अकबर किया था मंदिर बनवाने के लिए। चलिएगा, नौवां प्रश्न की बात करें, भागवत गीता, भागवत गीता का सर्वप्रथम अंग्रेजी में अनुवाद किया, कौन किया था भागवत गीता को अंग्रेजी में अनुवाद? बताइएगा। नौवां प्रश्न का जवाब देंगे तो हम बताएंगे चार्ल्स, कौन है? विल, बोलेगा विल्कन्स, ठीक है, चार्ल्स विल्कन्स ने किए थे। क्या किया था भाई? तो भागवत गीता को सर्वप्रथम अंग्रेजी में अनुवाद किया था। चलिएगा, दसवां प्रश्न का जवाब देंगे। भारतीय पुनर्जागरण, भारतीय पुनर्जागरण का पिता किसको समझा जाता है? तो भारतीय पुनर्जागरण का पिता अगर पूछे किसको समझा जाता है तो आप अच्छे से बताइए। तो दसवां प्रश्न का जवाब क्या बताइएगा? टेन प्रश्न का जवाब देंगे option number A, Raja Ram Mohan Roy को। इसलिए कहा जाता है क्योंकि पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है, आधुनिक भारत का भी पिता एक तरह से जनक माना जाता है इनको, धार्मिक क्षेत्र के मामले में अगर बोला जाए तो राजा राम मोहन राय को ही बोला जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, पुनर्जागरण की बात करेंगे, पिता की बात करेंगे तो राजा राम मोहन राय। चलिएगा, ग्यारहवां प्रश्न का जवाब देंगे, निम्नलिखित में से किसे जाटों का जो है जाटों का प्लूटो कहा जाता है? अब जाटों का प्लूटो किसे कहा जाता है, इस ऑप्शन के हिसाब से बताइएगा। ग्यारहवां प्रश्न का जवाब देंगे, history पढ़ रहे हैं, ठीक है, प्लूटो ग्रह नहीं याद रखिएगा। जाटों का प्लूटो कहा जाता है किसको कहा जाता है, कौन से व्यक्ति को? तो ग्यारहवां प्रश्न का जवाब आप दे रहे होंगे ऑप्शन नंबर ए, सूरजमल को बोला जाता था।
देखिए, सोलह महाजनपदों के बारे में किस बौद्ध ग्रंथ में जानकारी मिलती है? चलिए इस ऑप्शन के हिसाब से बताइए। बौद्ध ग्रंथ के जानकारी मिलती है, बौद्ध ग्रंथ में जानकारी मिलती है किसके बारे में? सोलह महाजनपदों के बारे में। तो बताइए कहाँ? बारहवां प्रश्न का जवाब देंगे तो बारहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए अंगुत्तर निकाय में। तो अंगुत्तर निकाय में याद रखिएगा जानकारी मिलता है सोलह महाजनपद का। ठीक है, चलिए तेरहवां प्रश्न का जवाब देंगे, किस स्तूप के निर्माण में सफेद संगमरमर का प्रयोग किया गया है? कौन सा ऐसा स्तूप था जिसमें सफेद संगमरमर का प्रयोग किया गया है, बता सकते हैं? तेरहवां प्रश्न का जवाब दीजिए। तो ऑप्शन नंबर सी अमरावती का स्तूप जो था उसमें जो है सफेद संगमरमर का इस्तेमाल किया है। तो जो ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे तेरह का वो सही लगाएंगे। चलिएगा चौदहवां प्रश्न की बात करते हैं। तो निम्न में से किस स्थान पर डच व्यापारियों ने फैक्ट्री स्थापित की थी? तो डच व्यापारियों ने जो फैक्ट्री स्थापित की थी वो कहाँ पे किया था बताइएगा, बताएंगे कौन सा स्थान था वो? तो ऑप्शन नंबर बी पुलिकट। कहाँ बताइएगा? पुलिकट में। डचों की बात हो रही है, डचों ने व्यापार जो है खोला था, फैक्ट्री खोला था, तो पुलिकट में। पुलिकट बताइए कहाँ पड़ता है, किस क्षेत्र में, बहुत फेमस है ये। नहीं तो नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट क्वेश्चन का इंतजार करिएगा, प्रैक्टिस सेट में उसमें है चर्चा। पंद्रहवां प्रश्न है, भारत में सिविल सेवा को प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? बताइएगा। भारत में अगर सिविल सेवा को प्रारंभ करने का श्रेय बात करें तो किसे दिया जाता है? पंद्रहवां प्रश्न का जवाब देंगे तो option number C Lord Cornwallis. Lord Cornwallis को जाता है सिविल सेवा शुरुआत करने का। ठीक है, अब चलिए सोलहवां प्रश्न। सोलहवां प्रश्न है, सुधारों व प्रशासनिक व्यवस्थाओं के आधार पर किस गवर्नर जनरल को आधुनिक भारत का निर्माता कहा जाता है? तो आधुनिक भारत का निर्माता किसे कहा जाता है बताइए। सोलहवां प्रश्न का जवाब दीजिए। तो हम बहुत अच्छे से जवाब देंगे option number A Lord Dalhousie. किसे? लॉर्ड डलहौजी। तो सु-, सुधारों व प्रशासनिक व्यवस्थाओं के आधार पर अगर पूछे किस गवर्नर जनरल को आधुनिक भारत का निर्माता कहते हैं तो लॉर्ड डलहौजी को ही कहा जाता है। ठीक है, लॉर्ड डलहौजी ही था भाई, रेलवे लाइन, टेलीग्राफ, ये सब मामले में तो आगे ही रहा है ना। चलिएगा सत्रहवां प्रश्न। सत्रहवां प्रश्न है कि वर्ग व्यवस्था जाति व्यवस्था, वर्ग व्यवस्था जाति व्यवस्था में कब परिणित हो गया या हो गई, यही सवाल है। जैसे पहले था कि वर्ग व्यवस्था था, उसके बाद जाति व्यवस्था में परिणित हो गया, मतलब बदल गया, वर्ग के जगह पे जाति आ गया। अब बताइए हो गई तो कब हो गया था ये बताएंगे। सत्रहवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो हम जानते हैं ऑप्शन नंबर सी जो है ऋग्वैदिक काल में। तो वर्ग व्यवस्था जाति व्यवस्था में कब परिणित हो गया? तो ऋग्वेद, मतलब ऋग्वेद काल में हो गया था। तो सत्रह का ऑप्शन नंबर सी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। अब देखिए अठारहवां प्रश्न की बात करते हैं, मनरम कहते थे, तो मनरम कहते थे किसको बताइए।
बताएंगे मनोरम किसको कहते थे? तो मनोरम जो शब्द है वो कहा जाता था ऑप्शन नंबर सी, राजधानी के न्यायालय को कहा जाता था। जो राजधानी में जो न्यायालय होते थे उसे मनोरम कहते थे। क्लियर हो गया? अब से आएगा तो दिक्कत नहीं होगा ना। अब देखिए संग संगम काल में भारत के निर्यात होने वाली प्रमुख वस्तुएं थी, बताइएगा। जैसे संगम काल में जैसे ही भारत में निर्यात होने वाली अगर पूछे प्रमुख वस्तुएं थी तो क्या थी बता सकते हैं? तो हम बताएंगे मसाले सबसे ज़्यादा था। संगम युग में निर्यात होता था मसाले का सबसे ज़्यादा। ठीक है, बीसवां प्रश्न है कि वैष्णव मत किन शासकों के संरक्षण में अपने चरमो उत्कर्ष पे था? मतलब चरमो उत्कर्ष कहने का मतलब आसमान छू रहा था, उस समय वैष्णव का ज़्यादा प्रचार हो रहा था। और उस समय कौन सा संरक्षक था, कौन शासक संरक्षक था भाई? वैष्णव मत का बात बात कर रहा है तो, तो हम बताएंगे बीसवां प्रश्न का जवाब देंगे ऑप्शन नंबर डी, गुप्त काल में ये हुआ था। वैष्णव मत की बात करते हैं। ठीक है, शिव का भी हो रहा था उस समय गुप्त में, लेकिन वैष्णव का हो रहा था, चरमोत्कर्ष पर था। भारत में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? बहुत इंपॉर्टेंट वीवीआई क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, तो आप देखिए के समझ गए होंगे। तो कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य की बात करें तो हम बता देंगे 21 का आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर बी, मेहरगढ़ में ही मिला था, मेहरगढ़ में ही मिला था। आप एनसीईआरटी में भी पढ़िए तो इसकी चर्चा है जो कि मैं पढ़ाऊंगा। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित अलाई दरवाजा को किस इतिहासकार ने, ठीक है, इस्लामी स्थापत्य कला के खजाने का सबसे सुंदर हीरा कहा था? सोचिए, इस्लामी स्थापत्य कला का खजाने का सबसे सुंदर हीरा कहा है किसको? अलाई दरवाजा को। मतलब अलाई दरवाजा जो है अलाउद्दीन जो निर्मित किया था उसको बोला था। ठीक है, याद रखिएगा। कौन इतिहासकार हैं भाई कहे थे ऐसे अलाई दरवाजा को बोले थे, जो कि अलाउद्दीन खिलजी बनवाया था। बताइएगा बाईसवां प्रश्न, बाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो ऑप्शन नंबर बी मार्श कहा था। मार्श ने कहे थे, इतिहासकार है मार्श, वो बोले थे कि ये अलाई दरवाजा जो है इस्लामी स्थापत्य कला के खजाने का सबसे सुंदर हीरा है, जो कि कौन बनाया अलाई दरवाजा? अलाउद्दीन खिलजी। ये इंपॉर्टेंट है, पूछता है। दादा भाई नौरोजी ने अंग्रेजों द्वारा किए गए कार्य को अनिष्टों का अनिष्ट की संज्ञा दी है। जैसे दादा भाई नौरोजी जो हैं अंग्रेजों द्वारा जो किया गया कार्य है अनिष्टों का अनिष्ट का संज्ञा दिए हैं। तो इस ऑप्शन के हिसाब से बताइए क्या होगा। तेईसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो हम बता देंगे ऑप्शन नंबर सी, धन के निकास की बात करते हैं। ये बोल एक तरह से धन का निकास ही कर रहा था ना, भारत से लूट के तो ले ही जा रहा था, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा तेईस प्रश्न का दादा भाई नौरोजी बोले थे अंग्रेज को।
तेईस प्रश्न है, चौबीस प्रश्न क्या कहते हैं, अभी पढ़े थे ना, अधिष्ठों का अनिष्ट, ठीक है। चलिए अब बताइए चौबीसवां प्रश्न की बात करते हैं। एलोरा में गुफाओं और शैल कृति मंदिर है, तो किसका है बता सकते हैं? तो हम अच्छे से जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं, हिंदू का है, बौद्ध का भी और जैन का, तीनों का है, याद रखिएगा। कहाँ? एलोरा के गुफा में शैलकृति मंदिर है जिसमें हिंदू, बौद्ध और जैन तीनों का जो है आपको वहाँ मिलेगा। पच्चीसवां प्रश्न को देखकर आपको याद आएगा, श्रवणबेलगोला में गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण किसने करवाया था, बताइएगा। श्रवणबेलगोला की बात हो गया, गोमतेश्वर की बात हो गई, गोमतेश्वर की मूर्ति बना था, उसका निर्माण किसने करवाया था, इस ऑप्शन के हिसाब से बताइए। 25 का आंसर का जवाब कौन थे, याद रखिए चामुंडा ऐसे बोलते हैं, चामुंड राय थे, चामुंड राय बोला जाता है, चामुंड राय बोला जाता है, तो यही बनवाए थे, याद रखिएगा। चलिए 26 क्वेश्चन नंबर की बात करते हैं, किसके? 26 लॉर्ड कॉर्नवालिस ने अस्थायी बंदोबस्त किसके साथ किया था? तो अस्थायी बंदोबस्त की बात करेगा तो कौन लाया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस। अब इसमें बताइए किसके साथ किया था, अस्थायी बंदोबस्त जो आया था किसके लिए आया था, किसके साथ ये संबंध जोड़ा था, मतलब कि अस्थायी बंदोबस्त टैक्स लेने के लिए एक तरह से ये नियम लाया था। तो चौबीसवां प्रश्न की बात करते हैं, बताइए। तो बी जमींदारों से, जमींदारों से बात किया था, ये याद रखिएगा। डायरेक्ट अस्थायी बंदोबस्त का जो है याद रखिएगा किसके साथ किया था, तो जमींदारों के साथ। कौन? तो ये लॉर्ड कॉर्नवालिस करवाया था, मतलब जुड़ा था कि भाई आप किसान से लीजिए, जो होगा हमको दे दीजिए। चलिए आगे चलेंगे। सत्ताईसवां प्रश्न है, पिंडारियों के उन्मूलन का श्रेय किसको जाता है? तो पिंडारियों के उन्मूलन का श्रेय मतलब पिंडारियों का कहिए कि दमन हो गया था, उन्मूलन मतलब समाप्त हो गया था, तो श्रेय किसको जाता है बताइएगा। तो option number A Lord Hastings को, तो ये सही ऑप्शन है ए, लॉर्ड हेस्टिंग, यही सही। 28 क्वेश्चन नंबर है कि क्रिप्स मिशन किस वर्ष भारत आया था? तो क्रिप्स मिशन की बात करेगा, वैसे ही आपको आ गया होगा याद, क्या आया होगा 28 का ऑप्शन नंबर डी 1942 में। तो क्रिप्स मिशन कब आया? 1942 में। क्यों? और उस समय ही 1942 में क्या हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था, ये भी जानते हैं आप। चलिए 29 क्वेश्चन नंबर है कि किस नियम के अंतर्गत भारतीय परिषद को समाप्त किया गया था, बताएंगे। तो किस नियम के अंतर्गत जो है भारतीय परिषद को समाप्त किया गया था, इस ऑप्शन के हिसाब से बताइए। कौन सा नियम था, कौन सा अधिनियम था, ये बताइए। 29 का ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, governor of government of India act 1935, Bharat अधिनियम 1935 के तहत किया गया था, याद रखिएगा। भारतीय परिषद को समाप्त किया गया था, ये हो गया।
तीस प्रश्न है कि आधुनिक स्थानीय स्वशासन का प्रारंभ किसके काल में हुआ था? तो जैसे ही स्थानीय स्वशासन की बात होगा तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं आधुनिक स्थानीय स्वशासन की बात हो रहा है। तो तीसवां प्रश्न का बताएं, option number B Lord Ripon नहीं किया था। जैसे ही स्थानीय स्वशासन का नाम आता है ना तो लॉर्ड रिपन का भी नाम आता है और ये ऑप्शन के हिसाब से सही है। ठीक है, ये तीसवां प्रश्न का सही जवाब है, एकदम सटीक। चलिए आगे चलते हैं, इकतीसवां प्रश्न को थोड़ा सा देखिएगा। नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट जो होता है, जैसे देखिए निम्नलिखित में से किस घटना ने पहली बार गांधी जी को असहयोग आंदोलन, जिसे नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट बोलते हैं, प्रारंभ करने के लिए प्रेरित किया था? मतलब कहने का मतलब डायरेक्ट सवाल है कि असहयोग आंदोलन जो है शुरू करने का जो है प्रेरणा प्रेरित किया था, ये कौन सी घटना थी बताइएगा, बताएंगे। इकतीसवां प्रश्न है, तो ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ उन्नीस के रॉल एक्ट लागू किए जाने की बात हो रही थी। तो जैसे ही रॉल एक्ट की बात होगी तो याद रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस में आया था रॉल एक्ट, और इसी को ये जो आया ना रॉल एक्ट, रॉल एक्ट जो आया उसके बाद गांधी जी असहयोग आंदोलन चालू कर दिए थे, जो कि उन्नीस सौ याद रखिएगा उन्नीस सौ बीस से बाईस में चालू हुआ था। ठीक है, बीस से बाईस में तक चला था, और जिसमें याद रखिएगा असहयोग आंदोलन वापस करने की बात होगा तो चौरी चौरा कांड हो गया था, इसलिए असहयोग आंदोलन वापस भी कर लिए थे। ठीक है, उन्नीस सौ बाईस में। तो याद रखिए वापस का भी मैंने बता दिया, और असहयोग आंदोलन लागू करने का मतलब लाने का, शुरू करने का जो है गांधी जी कब किए थे, तो उन्नीस सौ उन्नीस रॉलेट एक्ट के कारण वो ले आए थे, मतलब असहयोग आंदोलन चालू किया था, वापस किए चौरी चौरा कांड के कारण। बंगाल विभाजन को कब निरस्त किया गया? तो बंगाल विभाजन हुआ था उन्नीस सौ पाँच में। ठीक है, उस समय हम लोग एक तरह से कहिए क्या बोलते हैं, शोक दिवस के रूप में भी मनाते हैं उन्नीस सौ पाँच को। तो बंगाल विभाजन को कब निरस्त किया गया? तो बत्तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे, क्या बताएंगे, ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ ग्यारह में। तो निरस्त किया गया था, फिर से हटा दिया गया था बंगाल विभाजन को, तो कब, उन्नीस सौ ग्यारह में। ठीक है, तैंतीसवां प्रश्न बताइए, पूर्ण स्वतंत्रता के लिए कांग्रेस का प्रस्ताव जो है निम्नलिखित में से किसके समय में पारित किया गया था? किसके समय में पारित हुआ था ये बता सकते हैं? तो हम बताएंगे option number C Lord Irwin के समय हुआ था। जैसे ही पूर्ण स्वतंत्रता के लिए होगा, ठीक है, तो हम लॉर्ड इरविन लगा देंगे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। चौंतीसवां प्रश्न है कि मुस्लिम लीग ने सर्वप्रथम किस वर्ष मुस्लिमों के लिए पृथक राष्ट्र की मांग की थी? मुस्लिम लीग कब मांग कर दिया था एक अलग, कि हम अलग चाहते हैं, मुसलमान अलग रहेंगे, पृथक करने के लिए। थर्टी फोर क्वेश्चन नंबर, तो ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ चालीस। क्या बोलेगा, उन्नीस सौ चालीस। ठीक है, उन्नीस सौ चालीस में किया था कौन, मुस्लिम लीग, कि हम भाई अलग राष्ट्र चाहते हैं। चलिएगा पैंतीसवां प्रश्न है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वायसराय कौन था? हम जानते हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। अब बताइए जलियांवाला बाग हत्याकांड का वायसराय उस समय कौन था जब हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड?
तो हम अच्छे से जानते हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, बैसाखी के समय हुआ था। सोचिए, बताएंगे पैंतीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो पैंतीसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी चेम्सफोर्ड था उस समय। कौन था? चेम्सफोर्ड था वायसराय। चलिए छत्तीसवां प्रश्न है, वास्को डी गामा समुद्री मार्ग से भारत कब आया था? तो हम जानते हैं कि 1498 में आया था। ठीक है, 1489 में आया था कि अब देखिए ये और ये में कन्फ्यूजन है, बताइए कौन सा सही होगा, बताएंगे। ऐसे ही देता है तो नहीं, 1498 में याद रखिएगा, 89 नहीं, गलत होगा, तो आप याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, चलिए आगे चलेंगे, सैंतीसवां प्रश्न चलेंगे। तो गांधी जी का प्रसिद्ध डांडिया मार्च, गांधी जी का जो प्रसिद्ध डांडिया मार्च निम्नलिखित में से किससे संबंधित था, बताइए किससे संबंधित है, बता सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर सी सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है। तो गांधी जी का जो प्रसिद्ध डांडिया मार्च है वो है सविनय अवज्ञा आंदोलन से है। ठीक है, अड़तीसवां प्रश्न की बात करते हैं तो ब्रिटिश सरकार ने किस योजना के द्वारा भारत छोड़ो तथा भारत के विभाजन की घोषणा की थी, बताइएगा। अड़तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो हम बता देंगे क्या, ऑप्शन नंबर सी माउंटबेटन योजना। याद रखिए, जैसे ही भारत छोड़ो की बात करेगा, भारत के लिए विभाजन की घोषणा करने वाला तो कौन सी योजना थी, तो माउंटबेटन योजना थी। चलिएगा उनचालीसवां प्रश्न की बात करते हैं तो केंद्र में द्वैत शासन, द्वैत शासन की स्थापना किस अधिनियम द्वारा लागू की गई थी, मतलब की गई है, तो बताइएगा। तो उनचालीसवां प्रश्न का जवाब है ऑप्शन नंबर बी भारत सरकार अधिनियम, याद रखिएगा 1935, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है ना, याद रखेंगे। तो 1935 के तहत किया गया है, मतलब भारत सरकार द्वारा 1935 के तहत। चालीसवां प्रश्न है, चांद बीबी कहाँ की शासक थी? तो चांद बीबी कहाँ की शासक थी बता सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन नंबर ए अहमदनगर, अहमदा जो अहमदनगर है वहाँ की शासक थी, अहमदाबाद नहीं अहमदनगर की शासिका थी। कौन, तो बता सकते हैं चांद बीबी। ठीक है, इकतालीसवां प्रश्न है कि महावीर स्वामी ने, ठीक है, महावीर स्वामी ने जैन धर्म के सिद्धांतों में कौन सा सिद्धांत जोड़ा है? तो जैसे ही महावीर स्वामी की बात होगी तो चौबीसवें तीर्थंकर हैं। ये क्या है कि एक शब्द जोड़े हैं, अब वो कौन सा सिद्धांत जोड़ दिए हैं बताइएगा। तो इकतालीसवां प्रश्न का आंसर का जवाब जो देंगे ऑप्शन नंबर सी ब्रह्मचर्य, ये जोड़े थे महावीर जी। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए 42 क्वेश्चन नंबर की बात करते हैं। 42 क्वेश्चन नंबर ध्यान से पढ़ेंगे। इसमें लिखा हुआ है कि नोबेल पुरस्कार विजेता रविन्द्रनाथ टैगोर ने 30 मई उन्नीस सौ उन्नीस को अपनी सर की पदवी मतलब उपाधि जो है ब्रिटिश सरकार को लौटा दी। उन्होंने यह कार्य किस घटना के विरुद्ध में किया था? मतलब इन्हें नोबेल पुरस्कार विजेता हैं रविन्द्रनाथ टैगोर, आप जानवे करते हैं 30 मई उन्नीस सौ उन्नीस को अपनी सर एक मिला था, उपाधि मिला था अंग्रेजों के द्वारा, वो उपाधि लौटा दिए थे। तो जो उपाधि लौटाए थे बताइएगा रविन्द्रनाथ टैगोर, वो क्यों लौटाए थे? तो हम अच्छे से जानते हैं 42 का आंसर का जवाब कि जलियांवाला बाग नरसंहार के विरुद्ध हुआ था, क्योंकि जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया था, इसके लिए वो वापस कर दिए थे, क्योंकि उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। चलिएगा तैंतालीसवां प्रश्न है कि सूरत में अंग्रेजों को फैक्ट्री खोलने की आज्ञा देने के लिए फरमान जारी करने वाला पहला मुगल सम्राट जो है कौन था? तो हम जानते हैं अकबर ये काम नहीं कर सकता है, बहुत तेज है, औरंगजेब नहीं चाहता था, लेकिन उस समय औरंगजेब तो था नहीं, तो जहांगीर ये काम कर रहा था, तो ऑप्शन नंबर बी होता है। ठीक है, तैंतालीस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी, जहांगीर ही जो है ये सबसे बड़ा गलती किया था, समझ गए। मुगल का समझिए बर्बादी का कारण शुरुआत हो गया था, ये पहला मुगल सम्राट था जो कि फैक्ट्री खोलने का दे दिया था। चलिए 44 क्वेश्चन नंबर है, निम्नलिखित मुगल सम्राटों में निर्माताओं का राजकुमार कौन कहलाता है? बताइएगा। निर्माता, निर्माता, निर्माता का राजकुमार जो कि सबसे ज़्यादा बनाया गया है, बताइएगा, निर्माण किया है ये। 44 कौन किया है? तो हम अच्छे से जानते हैं शाहजहाँ, ये सब जो है शाहजहाँ जो है ना एकदम बनाने ही में चला है, <laughs> है ना, आप पढ़ भी किए हैं। चलिए 45, तंजोर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण जो है किसने करवाया था? 45 का आंसर का जवाब देंगे तो ऑप्शन नंबर ए राजा राज प्रथम ने करवाया था। कौन करवाया था? राजा राज प्रथम ने करवाया था। चलिए 46 की बात करते हैं तो किस भारतीय शासक ने सबसे पहले लॉर्ड वेलेजली के साथ सहायक संधि की, बताइएगा। तो जैसे ही पूछेगा कि सबसे पहले जो लॉर्ड वेलेजली, देखिए लॉर्ड वेलेजली को लॉर्ड वेलेशली भी दे देता है, तो ध्यान रखिएगा। तो लॉर्ड वेलेजली के साथ जो है सहायक संधि जो है की, कौन किया था सबसे पहले बता सकते हैं? बताइएगा कौन किया था, इस चार ऑप्शन के हिसाब से बताएंगे। तो हम बताएंगे ऑप्शन नंबर बी हैदराबाद के निजाम किया था, जो कि हम वहाँ पे जो प्रैक्टिस सेट जब तीन दीजिएगा तो उसमें बेलेजली की जगह पे बेलेशली किया था और उसमें सहायक संधि की बात की गई है, ठीक है, तो निजाम खाली दे दिया था, तो यहाँ पे हैदराबाद निजाम किया था सबसे पहले, याद रखेंगे। चलिएगा 47 की बात करते हैं तो एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण जो है किस राष्ट्रकूट शासक ने किया था, बताइएगा कौन राष्ट्रकूट शासक है जो किया था। तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि राष्ट्रकूट वंश कर किया था, ये तो हम जानते हैं, लेकिन कौन करवाया था बता सकते हैं कैलाश मंदिर का निर्माण एलोरा में। देखिए एलोरा भी बोलता है, एलोरा भी बोलता है, ये ध्यान रखिएगा। तो 47 का आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा, कृष्ण प्रथम ने करवाया था। किसका? कैलाश मंदिर का निर्माण।
चलिए 48 की बात करते हैं तो भारत के प्रसिद्ध मयूर सिंहासन को कौन लूट कर ले गया था? तो बताइएगा मयूर सिंहासन को लूटा गया था, भारत का प्रसिद्ध जो मयूर सिंहासन उसे लूटा गया था, लूट कर कौन ले गया था बताइएगा। तो 48 का आंसर का जवाब बहुत अच्छा, option number D Nadir Shah ले गया था। कौन ले गया था? नादिर शाह। चलिए 49 क्वेश्चन नंबर है कि निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में चंगेज खां ने भारत पर आक्रमण किया था? तो चंगेज खां ने भारत पर आक्रमण किया था, तो बताइएगा 49 का, तो option number B Iltutmish, Iltutmish था। याद रखिएगा चंगेज खां ने भारत पर आक्रमण जब किया था तो उस समय जो है इल्तुतमिश था, लेकिन आक्रमण किया था मतलब एक तरह से आक्रमण पूरा नहीं किया था, वो आक्रमण का जो है किया था क्योंकि एक आकर जो है शासक जो है छुप गया था, इल्तुतमिश के शरण ले लिया था, तो वही इल्तुतमिश चंगेज खां को सौंप दिया और चला गया। मतलब आक्रमण शुरुआत हो रहा था लेकिन किया नहीं था, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। इसलिए पहला ये शासक कौन था उसमें, तो ऑप्शन इल्तुतमिश आ गया इसलिए, ठीक है, क्योंकि चंगेज खां उसमें इल्तुतमिश के समय ही आया था, नाम आया था, ठीक है, समझ रहे हैं मेरी बात। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? बहुत सिंपल, बहुत सटीक जवाब, और इतना बार पूछा है कि आपको याद हो गया होगा, एनी बेसेंट थी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष अगर पूछे, जैसे ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, तो एनी बेसेंट होंगी। याद रखिएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट नहीं होती तो चेंज कर देते, लेकिन एनी बेसेंट थी, ठीक है, प्रथम महिला अध्यक्ष थी। 50 प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी खत्म। और चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।